बीती रात राजधानी शिमला में जमकर बारिश हुई बारिश होने से जगह जगह लैंड्सलाइड की तस्वीरें सामने आई इसके अलावा कई जगह पर पेड़ सडक पर गिरे नज़राए उधर शिमला के हिमलैंड के समीब मुसलधार बारिश से मलबा और पेड सडक पर आगिरे जिससे वहां खड़े वहानों को खासा नुकसान पहुंचा है साथ ही मुखे सडक भी बंद हो गई जिसके बाद छोटा शिमला और कुसुम्टी की और वहानों की आवाजाही ठप हो गई तूटी कंडी से होकर वहनों की आवाजा ही करवाई गई इतना ही नहीं मलबा आने से पैदल चलना भी मुश्किल हो गया है सुबह खास कर स्कूली बच्चों को आने जाने में काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ा पेड की चपेट में सड़क किनारे खड़ी की गई करीब पांच गाड़ियां आई है गनिमत तो ये रही कि जब पेड गिरे तो उस समय कोई वाहन वहां से नहीं गुचर रहा था जिससे बड़ा हादसा भी हो सकता था फिलहाल मलबे और पेड को अटाने का काम शुरू किया गया इसके अलावा डी सी ओफिस के समीब भी सड़क पर पेड गिरे है गौर रहे कि शिमला शहर में देर रात से सुबह तक भारी बारिश हुई सुबह जाकर बारिश कम हुई लेकिन बारिश से नुकसान की तस्वीरें सामने आ रही है ऐसे में अगर आप भी शिमला में रहते हैं या शिमला में सफर कर रहे हैं तो एहतियात बरतें हो अगर बारिश आप है बेश्पल सनी हÅर्ग बस्थोर ही तो पर यदिने विल काूंए हमेटा attack समय कर्या जएफफिस कर्या भी करकी आवर स ही जएएमागब, प्रैषआ हो drift कर दूर आखे फी जो प्राइए-वाँ बस्त liber刹 सुपंग कर साओी, ये जए एकन जर्पादस